अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, drama सीरियल Jan e jahan की नेक्स्ट एपिसोड में ट्विस्ट तो अब आने वाला है, जब मानूर की शादी होगी शहराम से। तो जल्दी से बढ़ते हैं आज के promo review की जानिब। शहराम जो कि आज मानूर की तरफ जाता है, दरवाजा मानूर ने खोला और वो दोनों ही एक दूसरे को देखते रह गए। दोनों की आंखों में मोहब्बत तो है, मगर एक दुख भी होता है, क्योंकि मानूर की शादी तो तैमूर से होने वाली है और वहां पर ये तबरेज जो कि आलिया के घर जाता है। आज तो आलिया कोई लिहाज नहीं करती, मीठे मीठे तंज के तीर ऐसे बरसाती है कि ये तबरेज गुस्से से ही आग बगूला हो गया। मैं कितनी बेवकूफ थी कि मैं आपकी असलियत समझ ही ना पाई। तो ये तबरेज आलिया को धमकी देता है, उसे वार्न करता है। तो फिर कुछ ही देर के बाद वो शेरवानी पहनकर फिर से आ जाता है। ये आलिया तो फिर से उसकी मीठी मीठी बेइज्जती करने लगी। मगर फिर व्यूअर्स ड्रामे की कहानी में ट्विस्ट तो उस वक्त आता है जब इस तबरेज के गुनाह और इसके जुर्म से पर्दाफाश होता है। गुलजेब जिसके वहमो गुमान में भी नहीं कि इसका दुश्मन कोई और नहीं, यही तबरेज ही होता है। इत्तफाकन वो तबरेज की गाड़ी की तरफ आई, उसे खोलती है कोई चीज उठाने के लिए, तो वहीं पर उसे अपने मरहूम साबका शोहर का वो बैग मिलता है, जिसे देखकर तो वो हक्की बक्की रह गई कि उनका बैग तबरेज की गाड़ी में क्या कर रहा है। ये तो मैंने उन्हें उस वक्त दिया था जब वो शहर से बाहर गए थे और फिर कभी वापस ना आए। वो कश्मकश का शिकार होती है। बहुत से सवालात उसके मन में जन्म ले रहे होते हैं जिसके जवाब और उनका सीरा उसे मिल नहीं रहा होता, मगर उसे शक जरूर होता है कि दाल में कुछ काला है। अब यहाँ इस हालत में आए जब वो कुछ नहीं कह सकती थी इस तबरेज को, तो तबरेज आया, उससे मीठी मीठी बातें करने लगा कि इलेक्शन भी हैं, ये सारी मसरूफियात हैं, लेकिन वो फिर भी यहाँ इसके पास होता है। हकीकत में तो उसकी अभी मेहंदी की रस्म ही हुई है, मगर गुलजेब बहुत सी बातों से नाशना होती है। वो तबरेज के मुंह से सुनती कुछ है लेकिन सोचती कुछ और है। अब जैसे गुलजेब को तन्हाई का मौका मिलता है, तबरेज की गैर मौजूदगी होती है, तो वो ये पर्स खोल कर देखती है और अब उसे शक होने लगा कि कहीं तबरेज तो मेरे उस शोहर का कातिल नहीं, क्योंकि अगर ये बात नहीं तो ये पर्स उसकी गाड़ी में क्या कर रहा था। यूं गुलजेब को अपने सवालों का जवाब मिलने लगा। और वहां पर मानूर जो कि बहुत ज्यादा उदास है, आज तो वो बहन से शेयर करती है, तुम मुझसे कहती हो ना कि तैमूर को कुछ नजर नहीं आता, तो आज वो दुखी होकर बता ही देती है। उन्हें सब कुछ दिखता है, वो मुझे रोक चुके हैं कि शहराम के सामने मैं खुद को कंफर्ट नहीं समझता और आपको भी नौकरी छोड़ देनी चाहिए। उसे ये बात तो कंफर्म है कि शहराम इसे मोहब्बत करता है, मगर अभी ये कंफर्म नहीं हो पा रहा कि मानूर भी शहराम से मोहब्बत करती है। मगर फिर यूं ही जीनत की जब बात होती है शहराम से, तो मानूर के मुतलिक जिक्र करती है। उस लड़की की आंखों में मैंने जितनी आपके लिए मोहब्बत देखी है ना, उसके सामने तो मेरा प्यार भी बहुत छोटा पड़ जाता है। अब शहराम क्या कहे कि हम मजबूर हैं और मानूर भी मजबूर होकर ये फैसला कर रही है। मगर ये बात शहराम के लिए तो और भी कंफर्म हो जाती है कि वाकई मानूर मुझसे मोहब्बत करती है।
बस मजबूर है और जीनत को बताता है, कभी कभी हमारी हार में सबकी जीत होती है। यूं मानूर की शादी का वक्त भी आ गया। वो दुल्हन बनी सजी सवरी बैठी है। माँ भी बहुत खुश है, सभी इस मौके पर बहुत खुश होते हैं और मानूर भी अपने माँ बाप की खुशी का सोचकर खुश ही है, मगर मजबूर भी है। ऐसे में इन सब के चले जाने के बाद यहाँ पर अचानक से शहराम आ जाता है। जब मानूर बैंगल्स उठाकर पहनने लगी तो शहराम उसे देता है। ये देखकर तो मानूर की आंखें फटी की फटी रह जाती हैं। देखता भी है और साथ ही कुछ तंज़िया मुस्कुराहट भी देता है, क्योंकि अब वह जान चुका है कि वाकई मानूर मुझसे मोहब्बत करती हैं। मगर शहराम तो उसे मुबारकबाद भी देता है, शादी मुबारक हो मानूर। ये सब सुनकर तो मानूर की आंखें नम हो जाती हैं। एक दुख महसूस होता है, एक तशनगी कि शहराम अब हमेशा हमेशा से मुझसे दूर हो जाएंगे, मैं किसी और के नाम की होने जा रही हूँ। मगर फिर व्यूअर्स ड्रामे की कहानी में ट्विस्ट तो उस वक्त आता है जब यहाँ पर तैमूर बारात लेकर भी आ जाएगा, मगर उसी वक्त या तो वो इन दोनों की बातें सुन लेगा या फिर मानूर की बहन की बातें, जहाँ पर वो इजहार कर रही होगी शहराम से कि मानूर आप ही भी आपसे बहुत मोहब्बत करती हैं। ये फैसला सिर्फ वो अपने वालिदैन की मजबूरी, उनकी खुशी की खातिर ले रही हैं। हो सकता है तैमूर उसी वक्त ये सब कुछ सुन ले और तभी वो मानूर से शादी से ही इनकार कर दे। व्यूअर्स, क्योंकि ये तो है प्रेडिक्शन, होप सो इस तरह से ड्रामे में ट्विस्ट आएगा तो फिर यूं ही बारात जो वापस चली जाएगी तो मानूर के वालिदैन ये सब कुछ कैसे बर्दाश्त कर सकेंगे। बिल आखिर मजबूरी में सही, जल्दी में सही, तो वो मानूर की शादी करवाने का फैसला ले ही लेंगे शहराम से कि मेरी बेटी का हाथ थाम ले, मेरी इज्जत कोई बचा ले। तो होप सो यही वालिद थे जो चाहते थे कि शहराम और मानूर एक ना हो, नहीं बन सकेगी ये हवेली की बहू। मगर आज यही वालिद ही होंगे जो चाहेंगे कि शहराम की शादी मानूर से हो जाए। यूं शहराम और मानूर हमेशा हमेशा के लिए एक हो जाएंगे। यूं गांव वालों को भी बातें करने का कोई मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि मानूर के वालिद को यही डर था ना कि लोग तो बातें बनाएंगे। तो होप सो व्यूअर्स इस ड्रामे का इस तरह से ट्विस्ट आने वाला है। पर व्यूअर्स इसके मुतालिक आप क्या राय रखते हैं कि शहराम और मानूर एक हो जाएंगे? मज़ीद ड्रामा रिव्यूज के लिए आप देखते रहिए Urdu tv.